भाजपा की हिंदुत्व पिच पर जवाब देने के लिए समाजवादी पार्टी का एक्शन प्लान। नमस्कार, मैं हूं समर्थ श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं chunav aaj tak. bjp को जवाब देने के लिए समाजवादी पार्टी ने एक नया एक्शन प्लान बनाया है, या यूं कहें कि लोकसभा चुनाव के आगाज की तैयारी समाजवादी पार्टी ने कर ली है और उसकी तैयारी की शुरुआत हवन पूजन के साथ होनी है, यानी कि bjp की हिंदुत्व पिच पर खेलती नजर आएगी समाजवादी पार्टी। 9 जून नैमिषारण्य यानी कि सीतापुर जिला, जहां से शुरुआत होगी प्रशिक्षण शिविर की समाजवादी पार्टी की। नैमिषारण्य क्यों, इसको लेकर भी चर्चा लगातार बनी हुई है। समाजवादी पार्टी इसी के साथ लोकसभा चुनाव के अभियान का आगाज भी करेगी। यूं तो 5 और 6 जून को भी लखीमपुर में प्रशिक्षण शिविर है, पर पर नैमिषारण्य में होने वाला ये शिविर काफ़ी खास बताया जा रहा है। जानकारी के मुताबिक 5 और 6 जून को ये शिविर होगा, जिसमें समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav समेत तमाम दिग्गज नेता, जिसमें शिवपाल सिंह यादव, रामगोपाल यादव और तमाम बड़े नेता इस शिविर का हिस्सा बनेंगे। इसमें बूथ कमेटी में कैसे जो पेपर्स हैं चुनाव के, उनका सत्यापन या बूथ तक वोटर को लाना, तमाम तरीके से बूथ लेवल पर पार्टी को कैसे मजबूत करना है, वो सारी चीज़ें जो कार्यकर्ता हैं, जो नेता हैं, उनको समझाई जाएगी, जिससे लोकसभा चुनाव से पहले जो कमियां हो उनको दूर किया जा सके। समाजवादी पार्टी ने विधानसभा चुनाव में लगभग 38% वोट टारगेट किया था, पाया था, पर इस बार समाजवादी पार्टी का टारगेट है कि वो 40% से लगभग 50% के बीच में लोकसभा चुनाव में वोट्स पाएं, यानी कि वोट परसेंटेज पाएं, जिसके दम पर bjp को, क्योंकि 80 लोकसभा सीटें यूपी से आती हैं, तो ऐसे में समाजवादी पार्टी का परफॉर्म करना बहुत ज़रूरी इसलिए भी है क्योंकि एक तरफ बात विपक्षी एकता की हो रही है, साउथ में bjp को कमज़ोर करने की कवायद चल रही है, फिर चाहे कर्नाटक इलेक्शन के रिजल्ट्स हो या होने वाले अन्य चुनाव हो, तो ऐसी में दारो दारोमदार आती है विपक्ष के नेता Akhilesh Yadav पर भी, जिनसे शायद नीतीश कुमार हो या ममता बनर्जी हो या केसीआर हो, उनको उम्मीदें हैं, क्योंकि 80 लोकसभा सीटें जो कहीं ना कहीं लोकसभा चुनाव में जो भी नतीजा आएगा उसको तय करती हुई दिखेंगी। इसके अलावा ये बात साफ है कि इन दोनों दिनों में काफ़ी हवन पूजन होगा, ये जो वेदियां हैं वो पढ़ी जाएंगी, मंत्रोच्चार होगा, हवन होगा, उसके साथ मंत्रोच्चार के साथ इस प्रशिक्षण शिविर की शुरुआत होगी, जिसमें Akhilesh Yadav खुद भी मौजूद रहेंगे। ललिता देवी मंदिर वहां पर है, वहां पर देवी देवताओं से जो नेता हैं वो आशीर्वाद लेंगे, जिससे कि लोकसभा चुनाव में एक तरह से आगे जाया जा सके। इसके अलावा प्रशिक्षण।
लखीमपुर में भी दो दिन का प्रशिक्षण शिविर होना है पाँच और छः जून में, जिसमें कि कार्यकर्ताओं को गुर सिखाए जाएंगे कि कैसे चुनाव लड़ना है और कैसे चुनाव जीतना है। सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि पार्टी को बूथ लेवल पर मजबूत करने की कोशिश Akhilesh Yadav विधानसभा चुनाव के बाद से लगातार कर रहे हैं और लगातार जिलों के दौरा करके लोगों को कनेक्ट करने की बात कर रहे हैं। पर जो भी नतीजे अभी तक आए हैं, अगर आप मैनपुरी के उपचुनाव को छोड़ दें तो शायद नतीजे समाजवादी पार्टी के हक में नहीं आए हैं। तो चाहे वो निकाय चुनाव हो, चाहे वो रामपुर का उपचुनाव हो, चाहे वो मिर्ज़ापुर का अभी हाल ही में हुआ उपचुनाव हो, तो ऐसे में लोकसभा चुनाव एक बड़ी सीढ़ी की तरह है जिसको चढ़ना समाजवादी पार्टी के नेता चाहेंगे और उस सीढ़ी के जरिए कहीं ना कहीं लोकसभा जीतने के बाद अगले विधानसभा चुनाव यानी कि 2027 की रूपरेखा पार्टी तय करने की कोशिश करेगी। इसके अलावा सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर नैमिषारण्य ही क्यों? नैमिषारण्य एक देवभूमि की तरह है, पूजा जाता है और समाजवादी पार्टी के नेता बताते हैं कि वहाँ पर भगवान ने राक्षसों का अंत किया था, उसके बाद उस जगह का नाम नैमिषारण्य पड़ा था और इसी तरीके से वो ये मानते हैं कि bjp के अहंकार का भी वो अंत करेंगे, ऐसा समाजवादी पार्टी मानती है। हालांकि अब कितना हो पाएगा कितना नहीं हो पाएगा ये वक्त बताएगा, पर फिलहाल ये कहा जा सकता है अगर पॉलिटिकल पंडित्स की माने या वरिष्ठ पत्रकारों की माने तो जिस तरह से bjp अयोध्या मॉडल को लेकर आगे चलती आई है, बनारस के मॉडल को आगे लेकर चलती आई है, इस तरह से यानी कि अयोध्या की काट समाजवादी पार्टी ने नैमिषारण्य के बहाने ढूंढी है, या यूं कहें जो हिंदुत्व soft hindutva है, एक तरफ तो प्रशिक्षण शिविर जो है उसमें लोहियावाद की बात होगी, अंबेडकरवाद की बात होगी, तो वहीं कहीं ना कहीं सॉफ्ट हिंदुत्ववाद की भी बात हो सकती है। यानी कार्यकर्ताओं को बताया जाएगा कि कैसे आप वोट जो है उससे कनेक्ट हो या पब्लिक सेंटिमेंट जो है वो उससे कनेक्ट हो, या लोगों की समस्याएं हैं उनको उजागर करें, उन तक पहुंचें और उनका समाधान लेकर सामने आएँ। ये सारी बातें इन, इन प्रशिक्षण शिविरों में सामने आएंगी। Akhilesh Yadav खुद जो है कार्यकर्ताओं से कनेक्ट करते नजर आएंगे। सबसे बड़ा सवाल यह है कि इसको एक अयोध्या के कार्ड के तौर पर नैमिषारण्य को देखा जा रहा है। यहाँ भी एक एटी फोर कोसी परिक्रमा है जैसा कि अयोध्या में है, तो सारे जो गठजोड़ हैं यानी कि अयोध्या का जवाब नैमिषारण्य से देने की कोशिश समाजवादी पार्टी यहाँ पर साफ करती नजर आ रही है। अगर आप सियासी तौर पर देखें तब भी सीतापुर का बहुत महत्व है। हालांकि विधानसभा की कुल नौ सीटें समाजवादी यानी कि विधानसभा चुनाव की विधानसभा की नौ सीटें सीतापुर में आती हैं, जिसमें से आठ की आठों सीटें bjp के पास है और मात्र एक सीट समाजवादी पार्टी के साथ है। पर लोकसभा के नज़रिए से अगर देखा जाए तो कुल सीतापुर है वो तीन लोकसभा क्षेत्रों को कवर करता है। तो ऐसे में लोक चुनाव के मायने में भी सियासी तौर पर भी नैमिषारण्य कहें या सीतापुर जिला कहें वो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। और वहीं से अगर लोकसभा चुनाव की आगाज़ समाजवादी पार्टी करती है तो कहीं ना कहीं एक धार्मिक या एक हिंदुत्ववादी या अम्बेडकरवादी संदेश देने के साथ ही साथ पार्टी एक चुनावी संदेश भी देना चाहती है कि हम आपके जिले में हैं और यहीं से हम प्रशिक्षण शिविर की शुरुआत कर रहे हैं। और पार्टी को ऐसा लगता है कि सीतापुर से करने के बाद जो भी लोकसभा क्षेत्र, तीन लोकसभा क्षेत्र सीतापुर के आसपास हैं, वहां पर भी ये मैसेज पार्टी के तौर से सामने जाएगा। हालांकि bjp भी लगातार कोशिशों में लगी है। bjp ने अभी भी अभी भी तीन फेज में जो नेता हैं लोकसभा के एमपीज होने वाले हैं, जो टिकट इनको मिलेगा उनके लिए शुरू कर दिया है। सर्वेज होंगे, एक यूपी bjp करेगी, एक केंद्र में जो bjp है वो करेगी और केंद्र सरकार तीसरा सर्वे करेगी, जिसके बाद ये तय होगा कि लोकसभा चुनाव में सीटें किसको मिलेंगी। तो दोनों ही दल लगातार लगे हुए हैं क्योंकि लोकसभा चुनाव अब नज़दीक है, 2024 में चुनाव होना है और साउथ में क्योंकि bjp कमज़ोर होती जा रही, कर्नाटक में जिस तरह से चुनाव में हार मिली है, तो bjp के लिए भी uttar pradesh बेहद अहम, अहम है और uttar pradesh की रणभूमि में कौन सिकंदर बनेगा और कौन बैकफुट पर आएगा ये वक्त बताएगा। पर एक बात साफ है कि यहाँ पर नैमिषारण्य के जरिए समाजवादी पार्टी अयोध्या की कार्ड ढूंढती नजर आई आएगी। अब देखना यह है कि समाजवादी पार्टी का ये soft hindutwa का जो टैक्टिक है ये कितना असरदार होगा। चुनाव से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए chunav aaj tak.